बारिश में फंसे रणविजय और वैजू, गांव वालों ने तानी रणविजय पर बंदूक, वैजू ने बचाई रणविजय की जान। स्टार प्लस के सीरियल Maati Se Bandhi Dor में कहानी में आ गया है नया ट्विस्ट। असल में हुआ यूं कि वैजू भरी बारिश में कहीं जा रही थी कि अचानक वो कीचड़ में फंस जाती है। जैसे तैसे वो खुद को इस कीचड़ भरे पानी से निकालती है, तभी वहां उसे रणविजय दिख जाते हैं। ऐसे में वो रणविजय की कार में बैठ जाती है, लेकिन कीचड़ में रणविजय की कार भी फंस जाती है। भाई वैजू और रणविजय बहुत कोशिश करते हैं कार को उस कीचड़ से निकालने की, लेकिन कार निकल नहीं पाती। ऐसे में रणविजय और वैजू ये डिसाइड करते हैं कि वो इस कार में ही रहेंगे जब तक बारिश थम न जाए। भाई बारिश थम तो जाती है, लेकिन तभी वहां पर पहुंच जाते हैं गांव वाले, जो वैजू और रणविजय के रिश्ते पर कई सारे सवाल उठाने लगते हैं और उन पर कई इल्जाम लगाते हैं। भाई गांव वाले काफी गुस्से में हैं। ऐसे में वो रणविजय पर बंदूक तान देते हैं और वैजू को अपने साथ ले जाते हैं।
ये सब करने के लिए तू गांव में आई थी? इससे मिलने के लिए भरी बारिश में घर से निकलना था तुझे?
नहीं, आप सोच रहे हो गलत सोच रहे हो, ऐसे कुछ नहीं है।
नहीं।
अरे क्या कर हटो यार, क्या दिमाग खराब हो गया तुम्हारा?
तो बस हमारे गांव का नियम तोड़ने के और इसे भी वही सजा मिलेगी।
भाई गांव वाले काफी गुस्से में हैं और उनका गुस्सा और तब बढ़ जाता है जब रणविजय यानी कि राणा इन सब से फाइटिंग करने लगता है। लेकिन रणविजय को ये नहीं पता कि गांव वाले कई सारे हैं और वो अकेला, और वो इनसे लड़ नहीं पाएगा। फिर एक बार बारिश शुरू हो जाती है और ऐसे में रणविजय पर गांव वाले बंदूक तान देते हैं, लेकिन इससे पहले कि गन का ट्रिगर दबता, वहां पहुंच जाती है वैजू रणविजय को बचाने के लिए। इसी के साथ वो कहती है कि वो रणविजय से शादी करेगी, क्योंकि गांव वाले इसी डिमांड पर इन दोनों को छोड़ने को तैयार हैं। तो आखिरकार क्या है ये पूरा माजरा, आइए इन्हीं से जानते हैं, क्योंकि रणविजय तो मस्ती के मूड में है, लेकिन वैजू वो ही बताएंगी कि आखिरकार क्या गोलमाल चल रहा है।
सीन कुछ नहीं है, लॉन्ग ड्राइव पे निकले हम लोग और एंजॉय कर रहे हैं। फिर एक जगह ये बोलती है कि मुझे बारिश में भीगना है, तो गाड़ी से बाहर निकलते हैं, बारिश में भीगते हैं, एंजॉय करते हैं, पूरे गांव को इकट्ठा कर लेते हैं। और ऐसा क्यों होता है वो देखने के लिए आप देखिए सेवन थर्टी Maati Se Bandhi Dor. Mummy को बोला है लड़की देखने के लिए, तो वो देखेंगी, उसके बाद मुझे बताएंगी, फिर मैं लड़की से मिलने जाऊंगा, फिर उसके बाद पता नहीं, देखते हैं, पसंद आई तो फिर बात आगे बढ़ाएंगे। तेरा क्या सीन है?
<laughs> तो पर्सनल का बोल रहे हैं, मेरा पर्सनल का भी ऐसे ही मेरे घर वाले ढूंढ रहे हैं, तो इसकी बात छोड़ो।
हाँ
तो यस, ये सीक्वेंस है और गांव वाले बंदूक ताने खड़े हैं, तो कुछ डिसीजंस लेने पड़ते हैं और ये सीक्वेंस देखने में आपको मज़ा आएगा, तो ज़रूर देखिए Maati Se Bandhi Dor.
भाई फिर एक बार वैजू बन गई है रक्षक और उसने बचा लिया है रणविजय को, लेकिन अब वैजू और रणविजय को गांव वालों के सामने शादी करनी पड़ेगी। भाई ये तो रही सीन की बात। अगर बात करें बिहाइंड the scene की तो इस कीचड़ और भरी बारिश में शूट करना इतना आसान नहीं, लेकिन वैजू और रणविजय यानी कि ऋतुजा और अंकित को इस बारिश में शूट करने में काफी मजा आ रहा है।
हाँ, ये तो ये तो अच्छा सवाल है यार, मतलब I always enjoy rains, I love rains, मैं मुझे बहुत मज़ा आता है रेन्स में शूटिंग करने।
मुझे भी सेम ईयर, मुझे भीगना अच्छा लगता है बारिश में, तो मैं खुश थी। जी जी, मुझे अच्छा लगता है बारिश में भीगना, तो और मैं सुबह से ही भीग रही हूँ, अभी शाम को भीगना इन्होंने स्टार्ट कर लिया।
तो भाई अब देखना होगा कि क्या रणविजय और वैजू की शादी हो पाती है या फिर कहानी लेगी कोई नया मोड़। मुंबई से प्रीति रानी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
हम तो लेकर ही आते हैं आपकी जिंदगी में ट्वेंटी फोर सेवन एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, आपको पता है आपको क्या करना है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप यही वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और हाँ, अब तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप पर भी। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan.